यार आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा अपनी वीडियोस पे chalte hue text kaise likhen. उसके लिए आपको kinemaster application install करना होगा एंड यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है। Then आपको अपनी वीडियो का रेशियो सिलेक्ट करना है। Then आपको यहाँ पे गैलरी की कोई भी दो से तीन वीडियो सेलेक्ट कर लेनी है जिन पे आपको लिखना है। तो यहाँ पे अपनी वीडियो सेलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पे आ जाना है बैक। बैक आने के बाद यहाँ पे हमको करना है लेयर पे टच एंड यहाँ पे इसको टेक्स्ट पे आना है। Then आपको यहाँ पे कुछ लिख देना, मैं लिखता हूँ प्लीज़ सब्सक्राइब। उसके बाद आपको इसको अपने हिसाब से एडजस्ट करना है, इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं एंड यहाँ पे इसकी आउटलाइन चेंज कर दूँ जिससे दिखे, तो यहाँ पे आउटलाइन वाइट कर देता हूँ। तो उसके बाद आपको अपने हिसाब से एडजस्ट करना एंड इसको नीचे यहाँ से मैं ऊपर ले जाऊँगा। तो यहाँ पे मैं नीचे लगा देता हूँ, थोड़ा सा ये दिखना चाहिए। उसके बाद की पे सिलेक्ट करना एंड यहाँ पे की पे इसको कर देना है माइनस। माइनस करने के बाद आपको जितना अपनी video में चलाना है उसका रेशियो उतना कर देना है। उसके बाद आपको यही टेक्स्ट जहाँ पे ख़त्म करना है वहाँ पे ले जाके लगा देना। उसके बाद ये माइनस ही रहने देना है। तो then आपको यहाँ पे माइनस रहने देना। उसके बाद बैक आ जाना है थोड़ा सा। उसके बाद आपको अपनी वीडियो स्टार्ट करनी है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये यहाँ से बीच से चलता हुआ चला जाएगा। आप इस तरह किसी भी कोने से ले जाके कहीं भी लगा सकते हैं इसको। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और kinemaster से जुड़ी कोई भी जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं।